नमस्कार आप देख रहे हैं देश्पानियूज और मैं हूँ आपके साथ जोती जिन्हा एसिया का सबसे बड़ा मिला सोनपूर मेला हम पहुँच चुके हैं और आपको हम सोनपूर मेले में चल करके दिखलाने वाले हैं कि क्या कुछ खास है इस बार सोनपूर मेले में एसिया का सबसे बड़ा मिला है और इस मेले में बहुत सी अलग-अलग चीज़े देखने को मिलती है तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि इस बार क्या कुछ खास है देखे तो हम सोनपूर मेले में आगे की और बढ़ते हुए पहुच चुके हैं आट इन क्राफ्ट जो यहांपर अंदर में काफे सारे आट इन क्राफ्ट से बनी जु चीजेeneca काफी आइट जुह हैं वह हमें अंदर देखने को मिलेगी ब्राफ और अब हम अंदर चलेंगे कि क्या कुछ अलग अलग चीजेगे जुन है वहा तों की सड esteפ बना करके यहां पर लगा इग reflex है क्युकि अलग अलग तडिके की जो चीजे हैं जैसे कि बैक्स हुए या फिर घर के सुजाने के लिए और भी चीजे हुई वो सभी चीजे यहां पर हमें मिलने वाली है अब हम सुरू करेंगे अगर इस सुरुवात करते हैं तो यहां पर हमें काफी सारे कपरे दिख रहे हैं और घर में लगाने के लिए डोर से बनाते हैं यह यह जो है यह मसीन के जरीए नहीं हाथ से बनाई गई यह कितने की होगी 350 रुपय की और कितना कितना बढ़ा जो है इस ओड पर जाएगा आपको और यह जो है ड्रेस मटरियल जो है यह जो दुकान दार है वह यहां पर पहुंचकर अपने अपने दुकानों को लगाए हुए हैं आप इधर के और देखिए तो यहां पर भी कई साड़ी तरह की अलग अलग चीज़े जो हैं वो देखने को मिल रही है यहां पर काफी जादा महिलाओं की भीर है चुलिए देखते हैं आकिर है क्या अलग अलग बढ़तने हुए पुजा के समान हुए मैटल की जितने चीज़े हैं वह लाई गई हैं आप लोग कहां से तो आपको हम दिखा रहे हैं कि कैसे यहां पर महिलाओं की भीर है अलग-अलग चीजे जो हैं वो चाहे घर के लिए हो या फिर घर की सजावट के लिए हो या फिर रसोई के लिए हर एक चीज यहां पर देखने को मिल रही है और यही हम आगे बढ़ते हैं तो आगे भी हम देखें तो यहां काफी सारी चीजे जो हैं व तो क्या पसंद आ रहा है आप लोग पसंद तो सभी है तो क्या करें आचा सभी आतो चले जानते हैं कि यह जो चीजें है वो यह लोग कहां से बना कर लाते हैं और यह सब अब क्या खड़िदारी के लिए जो है ग्राहक पहुंच रहे हैं यह सभी चीजें आप हाथ से बनाते हैं बना है हम लोग खुद से बनाते हैं हम लोग के घर में बनता है यह घर कीनि पके की क्या में लिट क laure यह 3ड से बना हूफ हाथ सारा जोसे हैं लाइए यह यह सब कि भेमबू की ही है शबी बैमबू से क्राफट किए गई चीज़ें यहां पर हे रखी गई हैं और सभी हैंड मेर्ड चीज़ेंसदि को हाथों जे बनाया गया आपगी कोश्य चीज दू है samo यहां पर सजाई गई है और लोगों को काफी पसंद भी आ रहा है सभी हैंडमेड बैक्स है और काफी जादा यह जो चीजें हैं लोगों को पसंद आ रही हैं हैं सभी हैंडर बॉक्स शेज फीश सब हैंडमेड जी मैं में शैंक से बनावा शेंडर बॉक्स है प्रोजपीं से शीप का बना हुआ इस च्रफ बना चैनल करके बना जाता है सैंटी क्राप्ट डाटम हैंड वर सत्थ को बैक्कपिन्स भी बना हुआ है इसका शीषल नेकलेस मेंकलेत्ट गुले का सब्सक्युर्थ पना हुआ है स्ब्सक्राइब यहां पर जो है दुकानदार है वो अपने दुकानों को लगाए वे हैं अलग अलग चीजों को यहां पर लगाया गया है है लोगों तक पहुंचाने की कोशिश है और सभी हैंड मेट चीजों को आगे बढ़ाने की भी एक कोशिश है क्योंकि चीजें हैं वह एंड मेड हैं मिल्ग हुमने आए हैं जी जी क्या कुछ पसंद आ रहा है मेला में कपड़ा पसंद रहा है लख्री का यूजे बना हुआ ह पर कई सारे लोग जो मेले को मैं हैं और बहुत सी कडी-डाडी जो यहां पर करने आए हैं क्योंकि बहुत से अलग-अलग चीजे यहां पर इस मेले में मिलने वाली है और हम भी आपको वो सभी अलग-अलग चीजे दिखाने वाले हैं तो इस Art and Craft के ग्राम से हम आगे बढ़ेंगे और आगे की चीजे भी आपको दिखाएंगे ऐसे ही बने रहे देशवानी उसके साथ सिर्फ खबर दिखाना देशवा न्यूज का मकसद नहीं देशवा न्यूज की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए देशवा न्यूज पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दबाना न भूले